जय जय हिंदी जय भारत माँ विश्व पटल पर शोभित गान। जय जय हिंदी जय भारत माँ विश्व पटल पर शोभित गान।
सात समंदर मसी करे लेखनी सब बन राई। सब धरती का गद करे हिंदी गुण लिखा न जाई।
सब मिल गाए हिंदी गान हिंदी गान हिंदी गान हिंदी गान। विश्व में गूंजे हिंदी सम्मान। हिंदी भारत माँ की बिंदी।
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 हिंदी भारत माँ की बिंदी। हिंदी।
हिंदी भारत माँ की बिंदी, इस उत्कृष्ट कृति रचना के लिए हम अपने सभी कलाकारों को यहाँ धन्यवाद करते हैं और उनका उत्साहवर्धन करते करतल ध्वनि के साथ, जोरदार तालियों के साथ हम निवेदन करेंगे माननीय गृह मंत्री राजनाथ सिंह जी से और गोवा की महामहिम राज्यपाल डॉक्टर मृदुला सिन्हा जी से कि वो आएं और समर्पण नृत्य संरचना के इन कलाकारों को सम्मानित करें।
श्रीमती हेलेन आचार्य, सचिव संगीत नाटक अकादमी, उनसे निवेदन है। माननीय सचिव राजभाषा विभाग, उनसे भी हम प्रार्थना करेंगे कि वो भी आएँ साथ में। और हेलेन आचार्य जी माननीय गृह मंत्री महोदय को, माननीय राज्यपाल महोदय को लेकर मंच पर आएंगे। उनके कर कमलों से इन कलाकारों को जिन्होंने इतनी सुंदर प्रस्तुति दी है, सचमुच बहुत बहुत इनका आभार, अभिनंदन। और इन्हें सम्मानित करने के लिए सबसे पहले मैं निवेदन करूंगा गृह मंत्री महोदय से पद्मश्री Ranjana Gauhar जी, जिन्होंने इसकी परिकल्पना की, जिन्होंने इसका निर्देशन किया और इसकी कोरियोग्राफी की है। सबसे पहले अभिनंदन पद्मश्री Ranjana Gauhar जी का। और स्वाभाविक सी बात है, आप सबकी करतल ध्वनि के साथ ये आभार और ये अभिनंदन है। ओडिसी के इस ग्रुप में आ,
हम अभिनंदन करेंगे कथक नृत्य के लिए श्रीमती विदा लाल जी का।
और उनके तमाम साथियों का।
अब आपको ये बता दें कि इसमें ओडिसी ग्रुप के लिए पद्मश्री Ranjana Gauhar जी के साथ वृंदा चड्ढा और जोफिया लेचोटा जो कि पोलैंड से हैं वो इसमें शामिल थी, आईसीसीआर के स्कॉलर हैं। इसके अलावा कथक ग्रुप में जैसा कि जानते हैं आप सुश्री विधा लाल, वर्षा दास गुप्ता और इरा डोगरा इस ग्रुप में कथक के कलाकारों में ये शामिल थे। मोहिनीअट्टम में सुश्री जयाप्रभा मेनन, जिन्हें हाल ही में केरल संगीत नाटक अकादमी का कलाश्री सम्मान भी मिला है, और उनके साथ कीर्तन वासवन और रेवती नैयर। मणिपुरी ग्रुप में श्री संजीव भट्टाचार्य, प्रदीप सिंह, शरद सिंह, खोइबा सिंह और संजय मोयती। और इस प्रस्तुति में जो छाऊ नृत्य और मयूरभंज छाऊ की जो शैली में नृत्य प्रस्तुति के में शिरकत की जिन कलाकारों ने उस उनको भी सम्मानित करने के लिए हम निवेदन करेंगे माननीय गृह मंत्री महोदय से। और उनमें शामिल हैं राकेश साई बाबू, छाऊ ग्रुप के मयूरभंज शैली में प्रस्तुति में जिन्होंने विधालाल जी, कथक नृत्यांगना, Ranjana Gauhar जी, मणिपुरी शैली में मणिपुरी नृत्य के साथ जिन कलाकारों ने शिरकत की इसमें।
वाकई आज की प्रस्तुति से ऐसा लगा कि हिंदी भारत की बिंदी, आ, जो ये गीत की रचना की गई है हिंदी के लिए, उसको यहाँ पर चरितार्थ करके दिखाया, प्रकट कर कर दिखाया, और यही कला की एक अभिव्यक्ति है जिसके लिए हम सम्मान करते हैं अपने तमाम यहाँ उपस्थित हमारे कलाकारों का, जिन्होंने इतनी खूबसूरत प्रस्तुति यहाँ पर हमें दी और हिंदी का जो गौरव है, जो स्थान है, जो वो बिंदी का स्थान है, वो उसको दिलाया। एक बार मेरे ख्याल से करतल ध्वनि के साथ अगर हम अभिनंदन करेंगे अपने कलाकारों का तो बहुत उत्साहवर्धन होता है कलाकारों का।
और इस
बहुत बहुत शुक्रिया।
और इस समय छाऊ ग्रुप के कलाकार जिनमें राकेश साई बाबू, सुशांत महाराणा, अंकित पहाड़िया, आदित्य श्रीवास्तव और गोविंद गोडियाल, ये कलाकार इसमें शामिल थे मयूरभंज शैली के छाऊ नृत्य में।
बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी मेहमानों का। आप सभी अपने स्थान ग्रहण करें और मैं निवेदन करूंगी, उद्गार व्यक्त करेंगी पद्मश्री गुरु Ranjana Gauhar जी यहाँ पहले सम्मानित कर रहे हैं, अभिनंदन करते हुए गृह मंत्री जी का। और गोवा की महामहिम राज्यपाल डॉक्टर मृदुला सिन्हा जी का।
और अनुरोध करेंगे Ranjana Gauhar जी से कि वो अब अपने उद्गार यहाँ प्रकट करें।
जी रंजना जी।
माननीय गृह मंत्री श्री राजनाथ जी, माननीय राज्यपाल गोवा डॉक्टर मृदुला सिन्हा और सभी रसिक जनों को मेरा नमस्कार और यहाँ पधारने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। ये हमारी प्रस्तुति समर्पण, जिसे बहुत विशेष बनाया है इस श्रद्धा भक्ति की इस प्रस्तुति को आपके उपस्थिति ने। सर, आप और मैडम और सब रसिक जनों ने, मैं आपकी बहुत आभारी हूँ और मुझे बहुत बहुत हृदय से धन्यवाद कहना चाहती हूँ कि आपने इतनी व्यवस्था और इतनी सारे कामों के बीच में हमारे लिए समय निकाला और कलाकारों का प्रोत्साहन बढ़ाया। आपके आने से हमें एक अलग ऊर्जा मिली है, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मैं मैं तहे दिल से संगीत नाटक अकेडमी की भी धन्यवाद कहना चाहती हूँ, क्योंकि ये सारा प्रयोजन उनकी मेहर, कृपा से, उनके सहयोग से हुआ है। ये सच है और जो सच है वो बोलना चाहिए। तो ये सब जो हुआ है आज, इसके लिए हम संगीत नाटक अकेडमी के भी आभारी हैं, लेकिन सबसे बड़ा मेरा धन्यवाद और मैं कृतज्ञ हूँ अपने इन साथियों के सहयोग से। एक बहुत महत्वपूर्ण आज काम हो पाया हमसे और मैं इसके लिए अपने आप को गौरवान्वित समझती हूँ कि मैडम ने ये जो गीत लिखा है, इतना मन को छुआ और इतनी गहरे गया ये बात, अ, हम रुक नहीं पाए और हम इसकी परिकल्पना हमारी शुरू, दिमाग में आने शुरू हो गई कि कैसे लिखा है इसको, कितने प्रेम से लिखा है और कितनी गहराई से और इतनी सादगी से कह दी सारी भारत की कहानी, हिंदी की कहानी, हिंदी। और ये सब इसलिए जोड़े गए ताकि भारत एक है, भारत सदा एकजुट रहेगा, मिलकर रहेगा, हिंदी भाषा उसे जोड़ेगी। और हम बहुत धन्यवाद कहना चाहते हैं डॉक्टर मृदुला सिन्हा जी का, जिन्होंने इस सुंदर गीत को लिखा और हमें ये मौका मिला कि हम इस पर अपने नृत्य को तैयार करें। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you Helen ji.
मुझे लगता है रंजना जी ने सब कुछ कह दिया। मैं संगीत नाटक अकेडमी की ओर से सिर्फ धन्यवाद देना चाहूँगी हमारे माननीय अतिथियों को, सारे कलाकारों को, और शेखर सेन जी जो हमारे अध्यक्ष हैं उनकी तरफ से भी मैं सब कलाकारों को और माननीय अतिथिगण को धन्यवाद देना चाहूँगी। और ये बताना चाहूँगी कि इसमें दो पंक्तियाँ हमारे शेखर सेन जी ने भी गाई हैं और आज वो यहाँ हमारे बीच उपस्थित नहीं है क्योंकि उनका कार्यक्रम है, पर उन्होंने सभी के लिए अपनी शुभकामनाएं भेजी हैं। और इसी के साथ मैं सबको धन्यवाद देते हुए और आप लोगों को फिर एक बार बधाई देती हूँ कि हम संगीत नाटक अकेडमी के सहयोग से इस सुंदर कार्यक्रम को यहाँ पर प्रस्तुत कर पाए। धन्यवाद।
बहुत बहुत आभार संगीत नाटक अकादमी और उत्सव एजुकेशन और कल्चरल सोसाइटी की तरफ से माननीय गृह मंत्री भारत सरकार श्री राजनाथ सिंह जी का। डॉक्टर श्रीमती मृदुला सिन्हा जी, माननीय राज्यपाल गोवा डॉक्टर रामकृपाल सिन्हा जी, वो भी यहाँ पधारे। और।